स्टूडेंट्स हैं, इस चैनल पे पहली बार आए हैं, सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे और शेयर ज़रूर कर देंगे। तो आइए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं वोकैबुलरी के साथ। आज का पहला शब्द है रिप्रीव। रिप्रीव का मतलब क्या होता है? सुकून मिला, कहीं से राहत मिली, उसको क्या बोलते हैं? रिप्रीव मिला। सॉन्ग है ना, दिल को सुकून मिला, पहली बार मिला, शायद लिरिक्स सही गा रही हूँ। हाँ, तो रिप्रीव मिला दिल को। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन हो गया, एमेलियोरेशन, रिलीफ, सुकून। एंटोनिम्स क्या हो गए? दर्द ही दर्द है, एफ्लिक्शन है, डिस्ट्रेस है, पेन है। तो जो डिसीजन था मीटिंग को पोस्टपोन करने का, इससे हर किसी को थोड़े से समय का सुकून मिला अपने बिजी स्केड्यूल्स से। नेक्स्ट वर्ड लीनियंसी। देखो ये लास्ट में ई एन सी वाई लग रहा है तो ये नाउन है। इसका एडजेक्टिव फॉर्म क्या होता है? लीनियंट। लीनियंट का मीनिंग क्या होता है? ऐसा इंसान जो बिल्कुल भी स्ट्रिक्ट ना हो, उसको क्या बोलते हैं? लीनियंट। कुछ लोगों के पेरेंट्स बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं, कुछ लोगों के पेरेंट्स बहुत लीनियंट होते हैं। तो लीनियंसी मीन्स ट्रीटमेंट जिसमें आप उसको बहुत कम स्ट्रांगली या बहुत कम सिवियरली आप उसको पनिश करो या जज करो। क्लीमेंसी, मर्सी, आपने दया दिखा दी। एंटोनिम्स क्या हो गए? इनटॉलरेंट, तो झेल ही नहीं पा रहे, स्ट्रिक्टनेस। तो जज ने क्या माना कि जो डिफेंडेंट का जो रिमोर्स था, मतलब जज ने मान लिया, सामने वाला जिसको जो पछतावा था उसको मान लिया और उसको जेल की सज़ा देने में क्या दिखाई? लीनियंसी दिखाई, मतलब बहुत स्ट्रिक्ट पनिशमेंट नहीं। अगला वर्ड है अपहोल्ड करना। अपहोल्ड करने का मीनिंग है आप किसी चीज़ को मेंटेन कर रहे हो, किसी चीज़ को सपोर्ट कर रहे हो, किसी चीज़ को डिफेंड कर रहे हो, उसको बोलते हैं अपहोल्ड करना। फॉर एग्जाम्पल सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को अपहोल्ड किया, मतलब इस बात को सुप्रीम कोर्ट ने सपोर्ट किया, डिफेंड किया, मेंटेन किया, अपहोल्ड किया, सस्टेन किया। बैकिंग, बैकिंग का मीनिंग क्या होता है? सपोर्ट किया, दैट इज अपहोल्ड करना। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब हो गया। एंटोनिम्स ओवरटर्न कर दिया, रिजेक्ट कर दिया, रिपील कर दिया, हटा दिया। तो जो अपहोल्डिंग ऑफ द वर्डिक्ट, जो जजमेंट था उसको जो मेंटेन किया, इसकी वजह से कम्युनिटी को क्या मिला? एक जस्टिस मिला, इंसाफ मिला। कमेंडेबल, लास्ट में ए बी एल ई लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? राइट, ये शब्द आपका एडजेक्टिव है। कमेंडेबल मीन्स तारीफ के लायक। What a commendable performance. Hindu की क्लास के बाद आप लोग क्या कहते हो? What a commendable class means laudable, praiseworthy, तारीफ के लायक। एंटोनिम्स क्या हो गया? डेप्लोरेबल मीन्स बहुत ही खराब, घटिया एकदम। रिप्रीहेंसिबल बहुत ही खराब, कोई चीज़ जिससे आपको नफरत हो जाए। तो कंपनी का जो कमिटमेंट था सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस की तरफ, सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस मीन्स वो प्रैक्टिसेस जो लंबे टाइम तक चले, जो किसी रिसोर्स को ख़त्म ना कर दें। जो कंपनी का कमिटमेंट था वो कमेंडेबल था, तारीफ के लायक।
Next word is implicate करना। अगर आप किसी को इम्प्लीकेट कर रहे हो मतलब उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगा रहे हो कि भाई तूने ये गलत काम किया है, इसका मतलब आप उसको इम्प्लीकेट कर रहे हो, आप उसको फंसा रहे हो या उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हो, आप शो कर रहे हो कि ये ही है, यही है जिसने ये किया है। इसका एक सिनोनिम होता है इनक्रिमिनेट। क्रिम रूट वर्ड आ गया, क्रिम रूट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? कुछ गलत काम, <clears throat> किसी भी तरह की रॉन्ग डूइंग। तो इनक्रिमिनेट का मतलब क्या हो गया? आपने किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, फंसाया, उसको इम्प्यूट किया, इनक्रिमिनेट किया, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया तो अलीग किया उसको, अक्यूज़ किया, उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाया। एंटोनिम्स हो गए, उसको इल्ज़ाम से मुक्ति दे दी, एक्विट कर दिया, एक्सकल्पेट कर दिया, मतलब उसको बोल दिया कि भाई तेरे ऊपर कोई इल्ज़ाम इल्ज़ाम नहीं है, तू फ्री है, आपने उसको फ्री कर दिया, F R double E I N G. आपने उस इंसान को क्या दे दी? एमनेस्टी दे दी। <clears throat> एमनेस्टी देने का मतलब क्या होता है? आपने उसको फ्री कर दिया। एक और वर्ड होता है एक्सोनरेट करना। एक्सोनरेट करने का मतलब भी क्या होता है? फ्री कर देना। आपने उस इंसान के ऊपर से ब्लेम को क्या किया? हटा। तो डिटेक्टिव को सबूत मिला जो क्या कर रहा था, जो इल्ज़ाम लगा रहा था सस्पेक्ट पे, मतलब जिसके ऊपर शक था उसी के ऊपर इल्ज़ाम सारा का सारा जा रहा था, ऐसा सबूत डिटेक्टिव को। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच आपका वर्ब। <clears throat> अगले वर्ड पे आते हैं जियोपार्डाइज। इसके ऊपर जितने स्टार मार्क करने हैं कर लो, it's a very very important word. इसको लेपर्ड से याद करना, ड्राइंग बना देती हूँ, बहुत मन कर रहा है मेरा। इसको मान लेना ये लेपर्ड है। लेपर्ड को देख के क्या लगेगा? Leopard means a family of tiger, lion लगेगा, डर लगेगा। तो जियोपार्ड, जियोपार्ड का मीनिंग क्या होता है? जियोपार्ड भी नहीं होता, जियोपार्डी होता है। इसका मीनिंग क्या होता है? खतरे में, इन डेंजर। तो कोई चीज़ जेपर्डी में है, इसका मतलब खतरे में है। ये इसका नाउन फॉर्म है और ये जो जियोपर्डाइज है ये इसका वर्ब फॉर्म है। जियोपर्डाइज का मीनिंग क्या होता है? किसी को खतरे में डाल देना, किसी को इम्पेरल कर देना, खतरे में डाल देना, कॉम्प्रोमाइज़ कर देना, मतलब उसकी सेफ वाली सिचुएशन को कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया, अब वो सेफ नहीं है। एंटोनिम्स क्या हो गए? आपने उसको सेफ गार्ड कर दिया, शील्ड कर दिया, प्रोटेक्ट कर दिया। तो ट्रैफिक रूल्स को इग्नोर करने से क्या हो सकता है? खतरे में जा सकती है सेफ्टी और सिक्योरिटी ड्राइवर की भी और पेडेस्ट्रियंस। पेडेस्ट्रियंस कौन होते हैं? जो लोग पैदल चलते हैं, वो भी सेफ नहीं है अगर कोई ट्रैफिक रूल्स फॉलो नहीं करता है। Next word is spat. Spat means लड़ाई हो जाना, छोटी सी लड़ाई हो जाना, स्पैट होना, झगड़ा होना। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। स्क्वैबल रो मीन्स झगड़ा। एंटोनिम्स क्या हो गए? कॉन्कॉर्ड है, हार्मनी है, सुकून है, शांति है। तो नेबर्स की एक लड़ाई हो गई किस चीज़ के ऊपर? नॉइजी लेट नाइट पार्टी के ऊपर। पड़ोसी लोग झड़ झगड़ पड़े। एक इंसान कोई पार्टी कर रहा होगा, एक इंसान को सोना होगा, तो क्या हो गया? स्पैट हो गया, झगड़ा हो गया। एक और वर्ड होता है ऑल्टरकेशन।
ऑल्टरकेशन का मतलब भी क्या होता है? एक तरीके से हीटेड वर्बल डिस्प्यूट, मतलब लड़ाई हो गई, हाथ पैर वाली लड़ाई नहीं, बोलने बोलने वाली लड़ाई हुई है जो कि बहुत ज़्यादा हीटेड हो गई, तो ऑल्टरकेशन बोलते हैं। प्रिवेल करना, एक किलविश का डायलॉग था, अंधेरा कायम रहे। इंग्लिश क्या होगी? मे द डार्कनेस प्रिवेल। तो प्रिवेल मीन्स पावरफुल रहे, सुपीरियर रहे, बनती रहे, जीत जीतती रहे, प्रिवेल करती रहे। ट्रायम्फ करे, रेन करे, पावरफुल हो, प्रिवेल। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is verb. Antonyms yield कर जाए मीन्स घुटने टेक दे, फेल हो जाए, हार जाए। तो हार्ड वर्क अगर आप मेहनत करते हो और परसिवियरेंस लगातार मेहनत करते हो तो ये जीत जाता है कठिनाइयों के। समझ में आ रही है ना वोकैबुलरी सभी को? येस और नो माय चैंपियंस? चलो अगला वर्ड है एम्बिट। एम्बिट का मीनिंग क्या होता है? किसी भी चीज़ की जो रेंज होती है, किसी भी चीज़ का जो स्कोप होता है, जो उसकी रेंज होती है, परव्यू भी कहते हैं, रेंज भी कहते हैं, that is the ambit. Antonyms कोई रुकावट है, कोई रिस्ट्रिक्शन है। तो कंपनी के अंदर सीईओ का जो एम्बिट है, सीईओ का एम्बिट क्या है? सीईओ कहाँ कहाँ कंट्रोल करता है? सीईओ बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को कंट्रोल करता है। Part of speech is again noun. कुछ फ्रेजल वर्ब्स आई हैं आज के एडिटोरियल में। पहला है हैंडेड डाउन। हैंडेड डाउन का मतलब क्या? किसी चीज़ को आपने पब्लिक को बता दिया, आपने किसी चीज़ को अनाउंस कर दिया, कोई भी जजमेंट को अनाउंस कर दिया, किसी को कोई सज़ा दे दी, सबको पब्लिकली बता दिया। Handed down. Press for, press for means आप बहुत कोशिश कर रहे हो कि लोग इस बात को मान जाएं, आप बहुत कोशिश कर रहे हो कि आपको सपोर्ट मिल जाए उस चीज़ के लिए जिससे कि वो चीज़ सक्सेसफुल हो जाए। You are pressing for it. Lay down करना, किसी रूल की स्थापना करना। एक फ्रेज यूज हुआ है मूट पॉइंट। मूट पॉइंट का मतलब क्या होता है? अब ये पॉइंट सही नहीं, कन्वर्सेशन के लिए रेलेवेंट नहीं है, अप्रोप्रिएट नहीं है, सूटेबल नहीं है, अब इस टॉपिक को हटा दिया जाए। नो रूम फॉर मतलब कोई जगह ही नहीं है उस चीज़ के लिए, मतलब अब ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है। There is no room for misbehaviour. Misbehaviour के लिए यहाँ पे कोई जगह नहीं है, मतलब अब अगर आप मिसबिहेव करोगे तो आपको उस चीज़ के कॉन्सिक्वेंसेस को झेलना पड़ेगा।